नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं LearnWell चैनल। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल चीज़ लेके आया हूं दोस्तों। ये हमारे पास Excel to Tally e commerce data import करने के लिए इसमें आपका कंप्लीट सोल्यूशन मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग से भी इसमें मास्टर्स की सीट है, साथ में आप वाउचर्स के साथ भी मास्टर्स इंपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे लेजर मास्टर आपको मिल जाता है, फुल डिटेल के साथ में आप मास्टर्स क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से स्टॉक मास्टर का भी फुल डिटेल के साथ में आपका क्रिएशन हो जाएगा और स्टॉक यूनिट का भी क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे Amazon B to C sales की entry, Amazon B to B sales की एंट्री, फिर अमेजॉन का settlement. Settlement के इसमें दोनों फॉर्मेट्स हैं, आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। उसके बाद फिर दोस्तों हमारा है फ्लिपकार्ट और फ्लिपकार्ट settlement, मीशो की एंट्रीज हैं सेल्स की और साथ में मीशो का settlement भी है। उसके बाद हमारा उड़ान है और उड़ान का settlement भी है यहाँ पे। उसके बाद फिर है snapdeal की एंट्री आप कर सकते हैं। और अगर आप जानते होंगे simsim करके भी है एक E-commerce वेबसाइट, ये भी काफ़ी अच्छी साइट है, तो आप simsim की भी एंट्री अभी कर सकते हैं। पेटीएम में अगर आप कुछ बिजनेस करते हैं, पेटीएम के थ्रू सेल करते हैं, तो यहाँ पे आपको पेटीएम के लिए भी मिल जाएगा एंट्री करने के लिए। और यहाँ पे बाकी भी अगर आपके कुछ फॉर्मेट्स हैं तो वो भी आप ऐड करवा सकते हैं। और यहाँ पे आपको साथ में रैंडम वाउचर्स की एंट्री मिल जाती है, पेमेंट रिसीव जनरल वगैरह की आप इससे भी कर सकते हैं। बैंक इंपोर्ट करने के लिए आपको एंट्री मिल जाती है, अगर आपका G S T R two A portal का है गवर्नमेंट वाली वेबसाइट का, तो वो भी आप इंपोर्ट कर सकते हैं यहाँ पे। और भी अगर कुछ बच जाता है तो यहाँ पे मल्टीपर्पज़ वाउचर सीट है, इसमें आप कॉस्ट सेंटर वगैरह के साथ भी एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मल्टीपल बैच वाइज डिटेल के साथ भी एंट्री करने के लिए मिल जाएगा। और उसके बाद फिर हमारा मल्टीपर्पज़ settlement, तो इसमें भी आपको कॉस्ट सेंटर वगैरह के साथ में मल्टीपल बिल वाइज रेफरेंस के साथ में आपको एंट्रीज करने के लिए मिल जाएंगी। और यहाँ पे अलग से यहाँ पे कॉस्ट सेंटर डिटेल और reference multi bill wise reference detail डालने के लिए मिल जाता है। तो चलिए आपको दिखाता हूँ ये वर्क कैसे करता है। बहुत ही सिंपल तरीके से वर्क करता है दोस्तों। जैसे अभी मैं यहाँ का डेटा क्लियर कर देता हूँ, मैंने क्लियर बटन पे क्लिक किया, डेटा हट गया। अब मुझे इंपोर्ट करनी है फ़ाइल को, तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा अमेज़ॉन बी टू सी की फ़ाइल जो हमने पोर्टल से डाउनलोड करते हैं, वही सेम फाइल रहेगी आपकी। तो ये है मेरे पास M T R B to C. तो मैं यहाँ पे जैसे इंपुट करूँगा आपका ये सारा चीज़ यहाँ पे पेस्ट होके आ जाएगा ऑटोमेटिक तरीके से, सब कुछ सही सॉर्ट। उसके बाद फिर इसको हमें वैलिडेट कर लेना है। वैलिडेट करने से आप देख सकते हैं यहाँ से कुछ कैलकुलेशंस ऑटोमेटिक आ चुके हैं। इसको आप सेल्स कर वगैरह ये जो भी चीज़ें डली हुई हैं इसको आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। आपका खुद का कोई वाउचर टाइप है तो यहाँ पे आ जाएगा। आपके यूनिट नेम कुछ अलग हैं तो आ जाएंगे। गोडाउन वाइज अगर आप मेंटेन करते हो है, आपका टैक्सेबल लेजर क्या रखना है वो सारी चीज़ें आप रख सकते हैं। और इसमें आपका मल्टीपल स्टॉक आइटम के साथ में एंट्री होगी। एक ही इनवॉइस में अगर एक से ज़्यादा स्टॉक आइटम भी हैं तो भी यहाँ से एंट्री हो जाएगी। और इसमें सारा चीज़ें हैं, सभी चीज़ें हैं, आपका पूरा जीएसटी में इफ़ेक्ट सभी जगह से आराम से उसमें शो करेगा। राउंड ऑफ वगैरह भी सब कुछ यहाँ पे ऑटो कैलकुलेट है, आपको कहीं कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ यहाँ पे फाइल को इंपोर्ट करा देना है, उसके बाद वैलिडेट प्रेस कर देना है। और अगर आपके आइटम मास्टर्स यहीं से पोस्ट करने हैं तो आप यहाँ पे मास्टर्स पोस्ट वाली बटन पे क्लिक करेंगे। ये आपका tally से कनेक्टेड रहता है तो आपका ये एंट्रीज पोस्ट कर देगा। ये ओडीबीसी पोर्ट के थ्रू कनेक्ट रहेगा आपके tally से, तो आपका जो भी ओडीबीसी पोर्ट रखेंगे आप यहाँ भी वही चीज़ चेंज कर सकते हैं। उसके बाद हमारे मास्टर्स पोस्ट होने के बाद में हम वाउचर की पोस्टिंग करेंगे। तो अभी मेरा कौन सी डेट में एंट्री जाने वाली है, सभी जनवरी की कुछ एंट्रीज हैं, तो अभी मैं इनका डेट चेंज कर देता हूँ। मेरी अभी एक मई में ये तीन चार एंट्री कुछ पड़ी, तीन एंट्री, तो मैं एक मई की ही डेट में इन सभी को कर देता हूँ। अब मैं इसको पोस्ट वाउचर इन tally करता हूँ। तो अभी आप देख रहे हैं कि हमारी एंट्रीज होनी चालू हो चुकी है। यहाँ पे आपको ग्यारह एंट्रीज दिख रही हैं अभी, यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं। वापस से आप इसमें जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पच्चीस एंट्री हो गई है। तो ये आपका लाइव आप इसमें देख भी सकते हैं आपकी एंट्रीज होते हुए एक एक एंट्री करके होती है, इसलिए आपका सभी जगह इफेक्ट एकदम बराबर सही से उड़ जाता है। तो हमारी जो एंट्रीज हैं अभी हो चुकी हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। कुछ कैंसिल्ड भी वाउचर हैं तो आपका कैंसिल के साथ में एंट्री होती है। आपके क्रेडिट नोट क्रेडिट नोट में चले जाएंगे, सेल्स सेल्स में चले जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके स्टॉक आइटम के साथ में सभी डिटेल्स आपके आ जाएंगे। यहाँ भी आप अंदर जाके देखेंगे तो आपका जो भी स्टेट नेम वगैरह रहेगा, प्लेस ऑफ सप्लाई रहेगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी। और सेम ऐसे ही आप बी टू बी वाली एंट्रीज भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको बी टू बी की एंट्रीज भी करके दिखा देता हूँ। तो सेम वही प्रोसेस है, आपको यहाँ पे डेटा इंपोर्ट करके लाना है। मैं यहाँ पे डेट अभी इसको दो मई कर देता हूँ। तो अभी आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे दो मई की डेट में अभी मेरी कोई एंट्रीज नहीं है। मैं इसी को पोस्ट करता हूँ, पोस्ट वाउचर इन tally करके। तो ये भी हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है और चल के एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये सारी एंट्रीज हमारी आ गई। जो कैंसिल वाली एंट्री है आप देख सकते हैं इस तरीके से आपकी कैंसिल वाउचर की भी एंट्री होगी, ताकि आपका सीरियल नंबर सही ढंग से आए सभी इनवॉइसेस का। और यहाँ भी आपका ये जैसे बी टू बी इनवॉइस की एंट्रीज हुई हैं तो यहाँ पे आपका रेगुलर है, जीएसटी रजिस्ट्रेशन, उसका उसका जीएसटी नंबर क्या है, ये सारे डिटेल्स के साथ में यहाँ पे आएगा। तो आपका जीएसटी भी अच्छे तरीके से शो करेगा। उसके बाद फिर दोस्तों यहाँ पे amazon settlement है और settlement का ये हमारा दो फॉर्मेट है इसमें, तो आप अपने हिसाब से आपका जो भी डाउनलोड करना है आप जैसे ही डाउनलोड करेंगे वहाँ पे व्यू और व्यू टू करके आता है डिटेल। तो व्यू टू वाले में क्या रहता है, आपके सभी डिटेल्स इस तरीके से आते हैं, आपके अलग अलग शो होते हैं, आपकी एस के यू I D वगैरह सब कुछ यहाँ पे आती है, ऑर्डर आईडी भी आ जाती है और सभी चीज़ें हैं इसमें।
जो आपको इंपोर्ट करने के लिए रहता है। तो आपको सेम इसमें भी करना है, इसको आपको फाइल को इंपोर्ट कर लेना है। यहाँ से आप इंपोर्ट फाइल पर क्लिक करेंगे और इंपोर्ट कर लेना है फाइल को। और ये आपका टेक्स्ट हो या सीएसवी हो या एक्सेल हो, कोई सा भी फॉर्मेट हो, सभी फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। ये सब करने के बाद में आपको वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। वैलिडेट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सारे कैलकुलेशन सब कुछ ऑटोमेटिक होके आ जाते हैं। आपका इस तरीके से पूरी लिस्ट बन के आती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपके कौन कौन से अमाउंट किस लेज़र में जाने हैं वो भी सारा डिटेल आ जाता है। और कितने हमारे जो ऑर्डर नंबर हैं उन ऑर्डर नंबर का कितना कितना अमाउंट यहाँ पे बिल वाइज डिटेल में आना है, ये सभी डिटेल्स यहाँ पे आते हैं। और लास्ट में आपका पेमेंट का डिटेल आएगा कि हमारे बैंक में कितने रुपए जाने वाले हैं। तो मैं इसका भी आपको एंट्री करके दिखा देता हूँ। मैं इसका भी दो मई कर देता हूँ डेट। आपको डेट चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपने tally में आपको दिखाने के लिए सिर्फ डेट को चेंज कर रहा हूँ क्योंकि मेरी tally एजुकेशनल वर्जन है। इसको आप एजुकेशनल में या क्रैक में या कोई सा भी आपका लाइसेंस वर्जन हो, किसी भी tally में आप इसको यूज कर सकते हैं। चलिए इसको पोस्ट करते हैं वाउचर। तो ये हमारा प्रोसेस कंप्लीट हुआ और यहाँ पे आपके रिसिप्ट के दो एंट्रीज आ चुके हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल हमारा जो settlement हुआ है चौबीस सौ अड़तीस रुपये का हुआ है। इसमें हमारे किस किस ऑर्डर के अगेंस्ट में कितना अमाउंट आया वो आपका बिल वाइज पूरा settlement होके आएगा। और हमारा अमेज़ॉन में अगर कुछ फंड हमारा वो जैसे रोक के रखता है तो आपका वो भी इसमें आ जाएगा। कुछ कमीशन उन्होंने काटा हुआ है उस पर जीएसटी कुछ लगाया हुआ है, सारा डिटेल के साथ में आएगा। और लास्ट में आपके कितने रुपए बैंक में गए वो भी यहाँ पे शो करेगा। तो इस तरीके से बिना किसी दिक्कत के आप settlement की भी एंट्री कर सकते हैं, भले ही उसमें कितने भी आपके बिल वाइज डिटेल आने हो, सभी सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। जितने भी डिटेल होंगे एक पेमेंट के अंदर में सारे बिल वाइज डिटेल आपको यहाँ पे शो करने लगेंगे। और सेम ऐसे ही आप फ्लिपकार्ट का भी एंट्री कर सकते हैं। सभी का फॉर्मेट सेम है, आपको फाइल को इंपोर्ट कराना है और एंट्री कर देना है। फ्लिपकार्ट का settlement भी है। अच्छा, इसमें सभी सीट्स में एक चीज़ और है, आप चाहें तो विथ इन्वेंट्री एंट्री करें या विदाउट इन्वेंट्री करें, इसमें दोनों ऑप्शन है। अगर आप विथ इन्वेंट्री एंट्री करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे यस रखना है, विदाउट इन्वेंट्री के लिए आपको नो कर देना है, तो विदाउट इन्वेंट्री एंट्री हो जाएगी। आपको ज़्यादा डिटेल में अगर वीडियोस देखने हैं तो मैंने इसके पहले भी ये सब वीडियोस बनाए हुए हैं, आप वहाँ भी एक बार देख सकते हैं मेरे पुराने वीडियोज़। ये सेम सीट है, उसमें अभी जो मैं नए सीट्स मैंने कुछ ऐड किए हैं मैं वो आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा फ्लिपकार्ट settlement और फ्लिपकार्ट का भी सेम एंट्री आप कर सकते हैं। सेम ऐसे ही आपका मीशो की एंट्री भी होता हो जाती है। मीशो में भी आपको यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन दिया हुआ है, आपका सेम डेटा यहाँ पे आप इंपोर्ट करके लाइए और एंट्री को कर दीजिए। सारे कैलकुलेशन जो भी हैं यहाँ पे वैलिडेट करने के बाद में आपके कैलकुलेट होके आ जाएंगे। इसमें भी सभी चेंजेज वगैरह जो आपको करने हैं सारे चेंजेज कर सकते हैं। कहीं किसी सीट में कोई पासवर्ड नहीं डला हुआ है, आप अपने हिसाब से सभी सीट्स को यूज कर सकते हैं। और सेम आपका settlement मीशो की वो भी आप एंट्री कर सकते हैं। और उसके बाद फिर हमारा उड़ान का है, तो उड़ान की भी सेल इनवॉइस और उसका settlement भी है। तो उड़ान का जो सेल इनवॉइस की एंट्री है मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया था इसके पहले वाले में कि किस तरीके से उड़ान वाली settlement की एंट्री इसमें आपका सेल की एंट्री होती है। अभी जैसे इसमें डेट्स डले हुए हैं दो मार्च के, तो मैं इसको दो मार्च में एक बार देख लेता हूँ मेरी कौन सी एंट्रीज हैं। ठीक है, मेरी ये कुछ एंट्रीज हैं जो दो मार्च में पड़ी हुई हैं। इसमें मेरे उड़ान वाले एंट्रीज नहीं हैं। मैं भी इसकी एंट्री आपको पोस्ट करके दिखाता हूँ। Post voucher in Tally click करेंगे और ये हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पे हमारे ये उड़ान वाले एंट्रीज जो है वो आ जाते हैं। यहाँ पे आपके एक ही इनवॉइस में अगर कई सारे आइटम हैं तो साथ में सभी आइटम्स के डिटेल के साथ में एंट्री जाती है, तो बिना किसी प्रॉब्लम के। और सारे डिटेल्स आपके जो भी डिटेल वहाँ पे प्रोवाइड रहेंगे आपके सीट में, सभी डिटेल्स आपके प्लेस ऑफ सप्लाई, उसका एड्रेस वगैरह सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। तो दोस्तों ये तो हमारा हो गया उड़ान के सेल की एंट्री। अब उड़ान settlement की बात कर लेते हैं। ये नई सीट ऐड हुई है, तो उड़ान settlement में क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसको पहले मैं क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे मैं सेम वैसे ही इंपोर्ट कर लूँगा। तो दोस्तों ये है मेरे पास, ये सब उड़ान के settlement का डेटा है, तो मैं इसी को ले लेता हूँ। तो ये सेम वैसे ही आपका यहाँ पे पेस्ट होके आ जाएगा जैसा अभी आपने देखा हुआ था। लेकिन यहाँ पे ये जो साइड में आप देख रहे हैं ये सारे कैलकुलेशन यहाँ पे ऑटोमेटिक सब कुछ आने वाला है, आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारा वैलिडेशन कंप्लीट हो जाता है। वैलिडेशन कंप्लीट होने के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे कैलकुलेशन जो थे सभी कैलकुलेशन सभी ऑर्डर आईडी वाइज आ, आ चुके हैं। यहाँ पे आपका किस में कितना अमाउंट जाना है वो सब कुछ, आपका रिकवरी कितना है, रिफंड कितना है, टीसीएस टीडीएस जो भी कटा है, उड़ान का कितना टोटल अमाउंट है, उसका कमीशन कितना उसमें उन्होंने काटा है, बैंक में हमारा कितना पैसा गया, और साथ में आपका पूरा ऑर्डर डिटेल के साथ में एंट्री आएगी, आपका बिल वाइज डिटेल पूरा एंट्री आएगी। तो चलिए एंट्री करके मैं दिखाता हूँ आपको। मैं, मुझे डेट चेंज करना पड़ेगा यहाँ पे, मैं एक बार डेट चेंज कर देता हूँ। मैं इसी डेट में ले लेता हूँ, दो मार्च में ही। तो चलिए पोस्ट कर देते हैं एंट्री को।
तो ये हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब चल के देख लेते हैं एक बार, मैं रिफ़्रेश करता हूँ यहाँ पे। तो हमारी उड़ान की रिसिप्ट की एंट्री सब आ चुकी हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये एंट्रीज हैं कुछ इस तरीके की जो रिफ़ंड वाली हैं ऐसे आ जाएंगी। उसमें भी आपका बिल वाइज डिटेल के साथ में आएगा। और जो आपका बैंक में जो पैसा गया ये भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे जितने भी आपके बिल वाइज डिटेल रहेंगे सभी आ जाएंगे। जैसे यहाँ पे अस्सी हज़ार का settlement हुआ उसके डिटेल्स ये सारे हैं। और फिर यहाँ पे आपका कमीशन उड़ान का कितना कटा, उसका T C S, T D S कितना कटा और एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस कुछ है, तो आपका ये सब काट पीट के बैंक में कितना आ रहा है ये सारा का सारा आपका सभी डिटेल्स के साथ में एंट्रीज होगी। तो इसमें बहुत ही सिंपल तरीके से है, बस आपको आपकी फ़ाइल इंपोर्ट करना है, वैलिडेट करना है और tally के अंदर पोस्ट कर देना है। उसके अलावा फिर यहाँ पे snapdeal की भी सीट है। snapdeal का भी मैंने पिछले वीडियो में बता दिया था। और अभी जो नई सीट एक ऐड हुई है simsim करके, अगर आप लोग इसमें भी सेल करते हैं तो आप भी इसका यूज कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छी वेबसाइट है सेल करने के लिए। तो इसमें भी सेम प्रोसेस है, आपको डेटा इंपोर्ट करना है और एंट्रीज को पोस्ट कर देना है। तो अभी चलिए पोस्ट करके देख लेते हैं। हमारी एंट्रीज होंगी दो अप्रैल की डेट में। इसमें मेरी कुछ एंट्रीज पड़ी हुई हैं, मैं इसको अभी फ़िलहाल डिलीट कर देता हूँ। चलिए अभी simsim की भी एंट्रीज को पोस्ट कर देते हैं। सेम प्रोसेस है, आपको इंपोर्ट करना है, वैलिडेट करना है। मास्टर अगर नहीं है तो आप मास्टर पोस्ट कर सकते हैं, अगर क्रिएटेड हैं ऑलरेडी मास्टर तो आप वाउचर पोस्ट कर दीजिए सीधा। तो ये हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पे आपके जो एंट्रीज हैं वो आ चुके हैं। कैंसिल कैंसिल में चले गया, जो इनवॉइस है इनवॉइस में चले गया। अगर आपके कुछ क्रेडिट नोट्स वगैरह होंगे तो क्रेडिट नोट्स में आ जाएंगे। तो यहाँ भी आपका सभी डिटेल्स के साथ में आता है, स्टेट कहाँ का क्या सप्लाई स्टेट है और आइटम के साथ में उसका जीएसटी क्या लगा, सब कुछ सारा चीज़ आ जाता है इसमें। और उसके बाद फिर दोस्तों हमारा इसके बाद है पेटीएम। अगर आप पेटीएम में भी बिजनेस करते हैं तो पेटीएम की एंट्रीज भी आप सेम ऐसे ही पोस्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पे डिटेल ला लीजिए और आप यहाँ से पोस्ट वाउचर इन tally कर सकते हैं और यहाँ से ही आप पोस्ट वाउचर इन tally कर दीजिए और यह इसका भी हमारा ये प्रोसेस हो जाता है कंप्लीट। और इसकी भी जो एंट्रीज हैं दो अप्रैल या जि, जिस भी डेट में वो एंट्रीज आपके सामने आ जाएंगी। जैसे आप ये क्रेडिट नोट की एंट्री देख सकते हैं, यहाँ पे ये क्रेडिट नोट की एंट्री आ गई।
और जो सेल की एंट्री होंगी वो सेल की एंट्री भी आ जाएंगी सेम। और इसमें भी आपके जो भी डिटेल्स होंगे वहाँ पे सभी के सभी डिटेल्स यहाँ भी एड्रेस वगैरह के साथ में सारा कुछ यहाँ भी आपका दिखेगा। अब उसके बाद ये है एक फर्स्ट बाई करके, ये shopify, इसको आप बोल सकते हैं shopify का डेटा है ये बनाया हुआ। तो अगर आपका भी ऐसा कुछ बिजनेस है, आप आपका खुद का कोई फॉर्मेट है तो आप ऐड करवा सकते हैं इसमें। और फिर उसके बाद हमारे random voucher, bank voucher import, यहाँ से भी आप बैंक की एंट्रीज इंपोर्ट कर सकते हैं। आपके जो बैंक स्टेटमेंट होते हैं, G S T R two A की एंट्रीज इंपोर्ट कर सकते हैं। और भी मल्टीपर्पज़ सीट भी है, तो बहुत सारी और भी अलग टाइप की अगर कुछ एंट्रीज करनी है स्टॉक आइटम के साथ में तो आप मल्टीपर्पज़ सीट यूज़ कर सकते हैं। सेम ऐसे ही उसका settlement भी है। तो मैं इसका लिंक दे दे रहा हूँ, अगर आपको डाउनलोड करना है आप ज़रूर डाउनलोड करिए इसको, ये आपका लाइफ टाइम के लिए रहेगा। और भी अगर कुछ हेल्प चाहिए तो आपको एनी डेस्क से हेल्प दी जाएगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके रखिए। और भी मेरे पास ऐसी बहुत सारी टी डी एल फाइल्स हैं जो आपके काम आ सकती हैं, और आगे आने वाली भी चीज़ें बहुत सारी ऐसी हैं जो आपके हमेशा काम की आएंगी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।